Capital Smarties Overseas Prime 1 Sector A में Development की क्या सूर्थचाल है आज के स्टूडियो में को वो एक्स्प्रेन करूँगा बहुत सरे मेंबर्स पूस हवाल करते हैं कि Overseas Prime 1 में Development की ओवराल सूर्थचाल का है तो अब यह जो नई सीरीज है इसमें आपको अपडेट करना शुरू करूँगा यह वीडियो जो रिकॉर्ड हुई है यह 12th of February 2023 को रिकॉर्ड हुई है तो इसमें आके जाके जितनी वीडियो में शामिल करूँगा वो डिफरेंट डेट्स की होंगी 12th February की सरे दो यह तीन वीडियो होंगी जो मैं आके जाके सीरिस में explain कर दूँगा तो sector A से स्टार्ट करते हैं और सिस प्राइम बन के कि sector A में इस तरह कर देवल्पन का सूर्थाल क्या है sector A में specifically society की तरफ से कोई specific cuttings launch नहीं की गई थी sector A को reserve किया गया था और सिस प्राइम बन के इसमें बाद में जाकर टाउन हाउसे और इस तरह के डिफरेंट जो चीज़ें होंगी जो साइटी इस सेल्फ यानि के बिल्ट ऑपरेट ट्रांसफर की बेस पर आपको हैंड़ोवर करेगी या रेंटल पॉइंट पॉइंट वेसे हैंड़ोवर करेगी तो वह चीज़ें जो ह है अगर हम स्ट्रीड बन की बात करें जिसकी वेट बनती है 50 फीट वह भी तक्रीबर मकमल कार्पिटिंग हो चुकी है और जो स्मार्ट स्टेम गर्स कॉलेज है उस पर भी आपको प्रॉपर कंस्ट्रक्शन होती हुए नजर आ रही है याद रहे कि साइट पे इस वक्त स्ट्रक्राइब को बनती है या थे उसके उपज़ पर चाहन डैम की प्रिमिस्स थाइब इसलामबाद में पहाड़ी अलाके में रहते हुए अगर आपको वाटर वाड़ी के साथ युनिट है तो डेफिनलि आपको इसका लॉंग ड्वांटेज होगा बाकियोगा ब्लॉकर स्ट्रीट 14 स्ट्रीट 14 स्ट्रीट 15 मैं आपकी चीजे आप आप एड़न कर दूगा वो इस वक्त प्राइम सेक्टर है वो इस सवक्त बगर को सायटी चाहें चैश प्लॉट सेल करना जना पर जितने प्लॉट सेल किया जाएं तो उस तरह से बैसे इस तरह से इसको इसको डिवेलप किया जा चुका है थालांके यह जो एक specific sector है इसको sale में कभी present ही नहीं किया गया तो यह सुर्थधाल आस society की development की overall याद रहे के प्रिविशली जब Capital Smarty लॉच्छ हुआ था back in 2017 यहनी कि जब यहां पे initially launching तो 19 में हुई है 11th October को लेकिन यहां पे प्रॉपर ली यहां पे यहां पर आपर काम आपको प्रॉपरली वहां पे प्रॉपरेट रोड मिलते हैं सेवरेज लाइन बिची मिलती है कुछ जगा पर कंस्ट्रक्शन भी हो रही है स्मार्ट स्टैम कॉलेज बन रहा है स्कूल बन चुक है अलड़ी स्मार्ट स्कूल यह स्राइटी का मसाजित साइट बे बन चुकी है और ग्रेंट जामय माज जो 400 फिट रोड बन चुकी है उस पर कंस्ट्रक्शन भी हो रही है तो यह है ओवराल सूर्थहाल सेक्टर A की before going into the details सबसे बहले देखते हैं Google Earth location पे क्योंके map अपडेट हो चुका है जो आज की वीडियो इस ब्लॉक के वाले से है वो ब्लॉक बनता है Overseas Prime Sector A आज की स्टुडियो में जो पहले चीज़ें करूंगा वो है चार साइट इस ब्लॉक की कि चार साइट पर कौन से चीज़ लोकेटेट है और उसके बाद में आपको इस ब्लॉक में के स कैटेगरी के प्लॉट से ब्लॉक में भी इक्स्प्यून कर दूँगा और जो आपका इंटरचींग से डिस्टंस है उसका भी इक्स्प्यून कर दूँगा जो current route है वो भी और जो future में जा कर route बन सकता है वो भी explain कर दूँगा सबस्क्राइब देखते हैं जी इसकी नौर्स साइट पे नौर्स साइट पे चोहान डाम की प्रिमिसिस आती है तो इसलामबाद पिटनी की डुमेन में रहते हुए अब आपको water facing plot मिलते हैं तो definitely it's your luck ये overall इस block की सबसे बड़ा चाम बनता है कि two side पे इसके north side और इसके west side पे दोना side पे इसके water bodies का गुजर है तो definitely ये area इसलिहाद से promising लगता है future में अब देखते हैं अगर जी north side पे इसके dam बनता है चाहान डाम east side पे सेक्टर B बनता है जहाँ पे 7 मरला, 12 मरला और एकनाल की cuttings है और west side पे बात करें again sill river और अगर हम बात करें इसके south side पे तो इसके sector B की 7 मरला की cuttings बनती है इस area में अब sector A के हम देखते हैं सबसे पहले कि इसका location से distance interchange है अगर हम इसको interchange से comparison करें तो सबसे लिए master plan पे देखते हैं कि इसका proper route बनता है वो कौन सा बनता है और बाकी में वीडियो माके जाके आपको points से clean करेंगा यह updated master plan एक member मुझे पहले भी कहा था कि ranches का part आपने पराना map यूज़ करते हैं तो यह ranches का part जो proper map पे नजर आता है खर मैं बाद में इस पर distance करूँगा but even just for the record यह new map है जो smarty website पे available है सबसे पहले जी route मेर करते हैं कि इसमें आपको current route पड़ता है उसमें आपको distance कितना बनता है एवन दो यह route अभी properly त्यार नहीं है लेकिन फिर भी आप इसे एक distance का ideal गासते हैं आपको gate से distance कितना बनेगा इसका overseas prime बन का तो approximate distance जो बनता है that is 5.21 km जो के ज्यादा distance नहीं है अगर time की बात करें हम तो every time जो है यहां पे hardly 5-7 minute required आपको interchange तक जाने के लिए even though बीच में commute में आपको traffic भी face करनी पड़ेगी क्योंकि यह different districts के beach में से road गुजर के जाता है तो इतना असान road नहीं होका लेकिन फिर भी not bad क्योंकि आपको distance ज्यादा नहीं है next is के master plan पे दूसरा alternative road देखते हैं जो भी existence में है अभी इस road को देखें तो आपको इस side से गराते हैं तो आपको यह वहला route बनता है अभी तो खेर हम चक्री road के इस्तेमाल करते है चक्री road से होके sector इस दर जाते है कि रोड बड़ा easy access है इस point तक आते हाते around 8.59 kilometers तकरीवन 9 kilometer यह पॉने 9 kilometer का distance बनता है आपका आज की date में overseas prime 1 sector A तक यह आपका route बनता है इसको आप physically physically आपको नदर आ रहा होगा visibly तो यह इसका route बनता है आज क्या इसके बाद हम next बात करें तो next is इसमें masterland में देखते हैं कि बाकिये मेनिटी से resistance यह interchange अभी current रस्ता यह वाला और एक route इस block के अंदर से होके भी जाता है उदर से 8.59 km था तो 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 से 3.59 km कम हो गया 7.87 km के distance इस road से बनता है अचा जी यह होगी इसकी overall route की बात कि इसका distance कैसे बनता है मैं दोबरा master plan का off करता हूँ specifically prime का map है जो current map है वरस्स प्राइम बन का मैं वोन करता हूँ और आप वहां से बागी चीज़न करता हूँ अचा जी इस ब्लॉक में जो plots हैं 9.3 मरला plots और बैक साट पर यह वह बन कनाल के plots होंगे यह वन कनाल के plots होंगे बट अभी इस बारे में specifically मुझा आइडिया नहीं है कि स्वाइडिया यहां पर क्या लाँच करती है यह वन चीज़ एक जो देख सकते हैं वह यह अपले देखते हैं पास्ट मेरिया कैसा था मुझा जब स्मार्ट यहां लाँच हुआ था शुरू में तो आपको इस एरिया में आप यहां से कच्छे रस्ते से जाते थे नीचे और यहां से घुजर के आप सिल रिवर क्रॉस करके आगे और सिस प्राइम बन की तरफ जो इसका नाम Overseas 1 था था तो अगर प्रिवेस इसकी में जीज़ देखें नेमबर 2022 गाए नमेर 22 और अक्टोबर 2022 आपके सामने है नम्बर 2021 तो इतल है जाते है यह कुछ दिखाई기로 मार्च 2018 में देखें तो यह सारा अरिया बिल्कु रॉ लैंड थी मगर इसको अलिवेशन को दिखा सकों यह इस तरह की पहाड़ियां होती थी लैक दिस तो यह एरिया को खास उस तरह से सीकुण्स में लैंड नहीं थी तो यह बहाड़िया थी यहां गाल यह उप बनता है यह अपकप्राइम का अबनता है यह अगर तो यह तो दोबरह देखते है ऊंजडरी आप पॉंट को तो यह इसकी प्राइम बन की लोकेशन है, यह वाला अरिया बनता है, मैं दोबरा टाइम लाइन को आगे करता हूँ, और देखते हैं कि अरिया में चेंजिस जो हैं, वो कितने आया हैं, इन दे टाइम फ्रेम आफ प्रिवियस त्री तो फोर यह तो यह तो यहां से हम कचे रस यह समारटी का साइट आफिस है, कैंप ऑफिस और यहांबे बेशिंग ब्लाइन इस्टॉल हो गया है, यह यह तो यह तो यहां बेशिंग प्लाइन के प्रोष तेशन था, यह तो अर्यून पहीं देखें जून 2019, जवामबर 2019, एपरिल 2020, फिवियर 2020, शुम्यर 2020, जुलाय 2020 नेक्स्ट इस 2021 जन्वरी में 2021 नमंबर 2021 और डिसम्बर 2022 तो इसम्बर 2022 में एरिया आपके सामने फिजिकली क्लियर है कि इसमें किस तरह development हुई है ताइम स्पैन और रिसेंट 4 years 2017 2018 से लेके इस rate तक अगर आप count करें 2018 से आगे count करें तो यह एरिया किस तरह से develop है वैसे develop तो दो साल में हुआ है लेकिन time हम जार से पाता पूरा count करेंगे कि एरिया जब से जहां से घुजर रहे थे यह land भी जार से बाता 2020 में launch किया था 2020 onwards देखते हैं तो यह land कुछ इस shape मे आ चुकिया है यह साथ B block elevation है कुछ डिप्रेशन भी है कुछ डिप्रेशन भी है कुछ जगा cutting भी है लेकिन ओवराल जो elevation है सेक्टर एक ही वह आपके सामने clearly visible है कि यहाँ पे future में जा कि आपको development किस तरह की देखने को मिलेगी यह इसका layout प्यान है और से प्राइम सेक्टर आप कह बढ़ने के मैप के ऊपर जो plots है कोंसे plots हैं मैप कि अगर बात करें मैप के ऊपर प rasa plot how रह नबर 1 यह जो प्रिमियसजा यह तो यह से smart stem college है तुमाँ के तमाम यह टाउन हाउस के प्लाट है यानि कि ग्राउंड फर्स सेकेंड जिसता हार्मी पार्टमेंट इस तरह यहां बनेंगे बट अच्छी वाटर बाड़ी तो आपको वाकिन दिस्टंस पर यहां पर चहां डैम की प्रिम्सिस में जाना को मिलेगा यह वाला जिसाइब हासिल हो सके अगें बैक टो रेल टाम फोटेज और दोबारा अपने स्क्रीन पे जो सेक्टर एक अपड़ेटेट फैबुरेरी 2023 की में जीज़ेज़ें वह देख सकते हैं के सबसे पहले एकर मैं सीक्टिव लॉग लाउंच हुआ था जिसका नाम था जिसका नाम था Overseas East उसके बाद जिसका नाम था Overseas Central और जिसका नाम था Overseas 2 और बाद में इसका नाम चीज़ें करके 2022 में उसका नाम Overseas Central रखे दे गया था I think June का महीना था जब इसकी बैलेटिंग होई थी I'm not pretty sure कि डेट कौन सी थी बाट इसी के आसपास बैलेटिंग हुई थी देन दो किसकी लोकेशन जो है वो चक्री रोड से अजसेंट है as compared to Motorway जिस तरह Overseas Central की लोकेशन है बढ़ हाँ जो एक अच्छी बात है प्राइम की वो है इसकी जमीन की ऐलेवेशन यानि जो जहां पर प्राइम बन रहा है ऐलेवेशन आपको बैक साट पर देखें तो हार जी के असपास भी इस तरह पहाड़ी सलसला है अगर Motorway के साथ बात करें तो वहां पर लोकेशन भी अच्छी है और व्यूब अच्छा मिलता है लेकिन लैंड जो है वहां पर कहीं जगा डिप्रेशन की है और कहीं जहां पर नॉर्मल लैवल लैंड है जो Overseas Prime 1 की लैंड है वह काफी ज़्यादा Elevated Land बनती है तो यह था Overseas Prime 1 का आज की सूरतियाल उमीद करते हैं आने वले दिनों जब मजीद development होगी इंशालला तो मैं आपको साइट के हवाले से मजीद update करता रहा करूंगा तो यह थी ओवराल वीडियो अगर आपको Capital Smart City या लाहौर Smart City में कोई अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिस